कि अब्सक्राइब कीजिये नेचर सीक्रेट चैनल को और बैल आईकन को प्रेस कीजिये मेरी वीडियो की अपडेट्स के लिए हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू नेचर सीक्रेट फ्रेंड्स सुन्दर बेदाग और गलोइंग स्वचा कौन नहीं पाना चाहता अगर हम अपनी स्किन की अच्छी तरीके से केयर करेंगे तो ये उच्चित है कि हमारे स्किन बहुत ही जल्दी हील हो जाएगी और ग्लोइंग और ब्राइट हो जाएगी तो फ्रेंस आज हम बनाने वाले हैं एक ऐसा फेस पैक जिसमें हम यूज करने वाले हैं दही का फ्रेंस दही में बहुत ही अधिक मात्रा में लेक्टिक एसिड होता है जो आपकी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है दही का फेस पैक आपकी रंगत को निखारने के लिए और साथ ही आपके स्किन के दाग दबो को दूर करने के लिए बहुत ही बहतर उपाय है फ्रेंज इस रेमेडी को आप ज़रूर एक बार ट्राइ करें ये बहुत ही इजी रेमेडी है और आप आसानी से इसे घर पर बना सकते हैं तो चलिए आज की रेमेडी को स्टार्ट करते है दही में भरपूर मात्रा में प्रूटीन होता है जो आपके स्किन के दाग दबो को दूर करता है साथ ही इसमें जिंक होता है जो कि आपके स्किन के मुहासों को दूर करने में काफी कारगर है तो इस remedy को बनाने के लिए यहाँ पे मैं एक लोंगी बोल Friends, इसके अलावा हम इसमें एक और सीक्रेट remedy के लिए एक और चीज मिलाने वाले हैं जो की मैं आपको बताऊंगी वीडियो में सबसे पहले यहाँ पे मैं दो चमज दही ले रही हूँ जैसा कि आप देख सकते हैं दही के बहुत सारे फायदे हैं आपकी स्किन पे और साथ ही में लेने वाली हूँ इसमें हनी Friends, मैंने यहाँ पे पतन जली का हनी लिया है आप कोई साभी हनी यूज कर सकते हैं और करीबन एक चमज मैं इसमें मिलाऊंगी हनी इसके बाद हम इस मिश्रण को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे जैसा कि आपको पता है शहद में भरपूर मात्रा में ऐसे पोशक्तत्व होते हैं जो आपकी स्किन के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं इसके अलावा दही में बिटामिन D होता है जो आपकी स्किन को एंटी एजिंग से बचाता है और साथ ही ये आपको जवान दिखाने में बहुत ही मदद करता है ये जो हमारा पेश तयार हुआ है ये आपकी रंगत को निखारने के साथ-साथ आपकी एंटी एजिंग प्रॉब्रम को दूर करेगा साथ ही ये आपके स्किन के अंचाहे बालों को हटाने के लिए भी काफी कारगर है इसके लिए आपको इसे अपनी स्किन पर अच्छी तरीके से अप्लाई करना है जैसा कि आप देख सकते हैं मैं अप्लाई कर रही हूँ करीबन 10 मिनट तक आपको इससे मसाज करना है मसाज करने के बाद इसे आप सुखने के लिए रख दें 10 से 15 मिनट के लिए और जो ये फेस पैक सुख जाए तो आप अपने फेस को ठंडे पानी से धूले इस फेस पैक को आप हफते में दो से तीन बार यूज कर सकते हैं इसके काफी अच्छे फायदे आपको मिलने वाले हैं तो मैं कहती हूँ एक बार इस फेस पैक को जरूर ट्राई करें जैसा कि आप देख सकते हैं तो फ्रेंज यह थी हमारी आज की रेमेडी जैसा कि आप देख सकते हैं मेरी स्किन बहुत ही मुलायम और कोमल लग रही है तो यह थी हमारी आज की रेमेडी रेमेडी कैसी लगी जरूर बताएं साथ ही अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को हिट करें मेरी वीडियो की अपडेट से लिए साथी लाइक करना ना भूले